Friends, welcome to my kitchen. आज हम टमाटर बेसल सूप बना रहे हैं। उसके लिए हमें चाहिए तीन टमाटर। मीडियम साइज़ के तीन टमाटर पे हम एक्स या मल्टीप्लाई की साइन का कट मारेंगे, कट लगाएँगे प्लस साइन का, ताकि जब हम इसे उबालें तो ये इसकी जो स्किन है, खाल है, वो आराम से उतर जाए। अब हम इन तीन टमाटरों को बॉयल करेंगे। पानी गर्म है, इसमें डाल दें और ढक के मीडियम फ्लेम पे पाँच से आठ मिनट तक पकाएँ इसको। आठ मिनट बाद आप देखेंगे इसकी स्किन इससे खुद ही अलग होने लगेगी। आठ मिनट हो गए हैं। अब हम टमाटर को निकालते हैं बाहर। ये देखें इसकी स्किन आराम से खुद ही अलग हो गई है। इतना बॉयल करना है कि स्किन जो है वो अलग होने लगे अपने आप ही। ये देखें तो अब हम टमाटरों को बाहर निकालते हैं पानी से और थोड़ा टमाटरों को ठंडा होने देंगे। जैसे ही थोड़े ठंडे हो जाएँगे फिर हम इसकी खाल स्किन उतार देंगे। तो ये ठंड थोड़े ठंडे हो गए हैं, फिर भी बहुत गर्म है, तो इसकी स्किन उतार दें और ये जो स्किन है हम फेंक देंगे, क्योंकि ये डाइजेस्ट भी नहीं होती और ये गलती भी नहीं है, इसीलिए स्किन को उतारा करें। सारी स्किन निकालेंगे और डस्टबिन में फेंक देंगे हम। और जो बीच में ये ग्रीन पार्ट है सेंटर में, वो हम कट कर लेंगे। ऊपर में जो टॉप हेड है, तो ये मैंने सारी स्किन निकाल दी, इसे हम फेंक देंगे। और अब हम टमाटरों को आधा कप पानी के साथ ब्लेंड करेंगे। ये देखें मैंने टमाटरों को आधा काट लिया है और इसका मैंने पिंक जो हेड वाला नॉब था ना वो काट लिया है। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप पानी और ये तीन टमाटर डालेंगे और टमाटरों को आधा कप पानी के साथ उबाल लेंगे, ब्लेंड कर लेंगे, सॉरी। तो इसमें तीन टमाटर और ये बीज भी डाल दें, वैसे ही हम इसे छान लेंगे ब्लेंड करने के बाद, तो ये बीज अलग हो जाएँगे। तो ये प्यूरी बन गई है। अब हम इसे अच्छे से छान लेंगे। मैंने बाद में स्ट्रेनर चेंज किया था, ये सही नहीं लगा था मुझे तो, और मैंने अच्छे से छान लिया था, सारे बीज अलग हो गए थे और प्यूरी इसकी नीचे आ गई थी। तो इसे ज़रूर छानिएगा, इससे बड़ा फ़र्क आता है। अगर आप नहीं छानेंगे तो Tomato soup आपका अच्छा नहीं बनेगा, तो ध्यान रहे इस बात को, ये आपको ज़रूर करना है स्टेप। तो मैंने इसे छान लिया। अब गैस पे दोबारा से इसे हम रखेंगे और अब हम इसमें डालेंगे तो आठ पत्ते तुलसी के डालें, tulsi pata आठ, एट बेजल लीव्स और अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच आर्गेनो और एक गिर गया तो मैं इसे उठा लेती हूँ। One by four teaspoon oregano डालेंगे हम इसमें। आर्गेनो ज़रूर डालिएगा अच्छा टेस्ट आता है। अब हम इसमें डालेंगे नमक एक चौथाई छोटा चम्मच, चीनी एक चौथाई छोटा चम्मच, लाल मिर्च एक चौथाई छोटा चम्मच। तो नमक, चीनी और लाल मिर्च इसमें डाल दें और अब हम इसे हाई फ्लेम पे पकाएँगे कि इसमें एक उबाल आ जाए। तो गैस को ऑन करते हैं और इसे पकाएँगे हम जब तक इसमें उबाल नहीं आ जाता। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच कॉर्नफ्लोर, एक टेबलस्पून पानी पानी और कॉर्नफ्लोर को मिक्स कर दें तो ये बन गई हमारी स्लरी। ये हम सूप में डालेंगे सूप को थिक करने के लिए। तो हमारी स्लरी तैयार है और देखें सूप में भी उबाल आ गया है, मैं आपको दिखा देती हूँ। उबल गया है सूप भी, ये देखें सूप उबल रहा है। अब हम इसमें ये स्लरी डाल देंगे कॉर्नफ्लोर वाली, ये इसमें डाल दें और इसे इतना पकाएँगे तो ये सूप थोड़ा गाढ़ा हो जाए। दो से तीन मिनट लगेंगे मीडियम फ्लेम पे इसे उबालें दो से तीन मिनट तक ताकि इस ये थोड़ा गाढ़ा हो जाए, सूप की कंसिस्टेंसी में आ जाए। दो से तीन minute medium to high flame पे इसको पका लें। कॉर्नफ्लोर भी पक जाएगा और सूप भी थोड़ा थिक हो जाएगा और बेजल लीव्स का फ्लेवर भी आ जाएगा सूप में, आर्गेनो और बेजल लीव्स का। तो हमारा सूप तैयार है, अब हम इसे सर्व करते हैं। गाढ़ा भी हो गया है और सही भी है, पीने जितना गाढ़ा है, ऐसी कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। ऊपर से हम बेजल लीव्स tulsi pata से गार्निश कर लेंगे। Thank you for watching. Please like, share, comment, subscribe. Your views matters a lot. Press bell icon button, घंटे के बटन को ज़रूर दबाएं। Thank you for watching. Tulsi pata से ऊपर से गार्निश कर लें। Thank you for watching.